हेलो फ्रेंट वेलकम टो वाल माई यूटूब चैनल आज मैं आपको पंजाब स्टेट कॉपरेटिव मिल्क प्रडूसर फेडरेशन निम्टेड में जो 84 पोस्ट निकली है उसका टेस्ट जो है डिकलेर हो गया है 16 फरवरी को उसका पेपर का जो पैटर्न है वो बताने जा र जैसे सीरे नमबर फर्स्ट तिया हुगा असिस्टेंट मैनेजर एंजिनरिंग असिस्टेंट मैनेजर सिवल असिस्टेंट मैनेजर सिस्टेम एंड मिस यह जो फर्स्ट थ्री सीरे नमबर है इसके लिए जो पेपर का जो पैटर्न है पेपर फुल होगा 100 मार्क्स का तो ले और सब्जेक्ट एरिया जो जिस ब्रांच से एलेटर है जैसे यहां पर इलेक्टिकल, मेकैनिकल, MIS कम्प्यूटर से एलेटर है सब्जेक्ट एरिया का पेपर होगा 50 मार्क्स का नेक्स्ट है सब्टिकल, जिसमें आय daí सब्सक्तिक एक काउनेशफुटिकल, आकोण आयी मिन्यॽक का है inidan थे सब्सक्राइब मार्क्वर्च एक प्राःक्चिवूटर है तर इसके लिए जो पेपर का पेटर्न है वे लेंगुज प्रटोम्रों प्रीजिशवाल mental aptitude reasoning 15 marks computer proficiency 10 marks और subject area 40 marks और इसमें जो minimum qualify marks 50% for general category and 45% for reserve category तो जो engineering के students हैं engineering field में तो उसका जो special जो उन्होंने दिया हुए subject area तो किस-किस subject में से जो paper का जो pattern दिया हुए वो भी मैं थोड़ा आपको detail के साथ बता रहा हूँ जैसे दिया हुए syllabus for AM engineering जो first post है assistant manager engineering तो उसका जो subject area दिया हुए वो है basic electric engineering concept thermodynamics solid mechanics strength of material fluid mechanics pump gears pulley refrigeration basic power plant engineering and traction basic process controls sensor LBDT transmitter least count variance motion and time study boiler its type and efficiency तो यह सारा जो subject area दिया हुए जो first three category में पहले हमने discuss किया है तो यह एम अंजिनी के लिए system manager अंजिनी के लिए अमीर करता हूँ जह आपको जी वीडियो अच्छी लगी होगी और और अगर आपको वीडियो जी अच्छी लगी है तो लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद झाल